Module 108, treatment for uh, separation anxiety disorder. Now we will discuss about the family therapy. तो जब हम फैमिली थेरेपी की बात करते हैं तो हम बेसिकली इस चीज़ की बात कर रहे होते हैं कि हमने पेरेंट्स को किस तरह से गाइड करना है या किस तरीके से ट्रेन करना है कि जो बच्चे का एंजाइटी का रिएक्शन है और वो उसको डील कर सकें। ठीक है, बहुत सारी फैमिली थेरेपीज़ हैं जो कि मौजूद हैं और जो डिफरेंट तरह के प्रॉब्लम्स को डील करती हैं। ये बहुत इसी तरह एक जो मेथड है इस प्रॉब्लम को डील करने का वो द स्पेस के नाम से है, that is the supportive parenting for anxious childhood emotions. ठीक है, अब इसके अंडर क्या होता है, इसके अंडर हमारे पास डिफरेंट स्टेप्स हैं जिसकी हेल्प से पेरेंट्स जो हैं वो बच्चे की एंजाइटी जो उनको होती है जिस वक्त पेरेंट्स उनसे दूर होते हैं तो उनको डील करने के लिए उनको हेल्प होती है। ठीक है, सबसे पहले हम पेरेंट्स को कहते हैं कि वो फाइंड आउट करें एक्सेसिव सपोर्ट। अब एक्सेसिंग सपोर्ट का क्या मतलब है कि ऐसे लोग जिसके साथ बच्चे का बाउंड है और अगर पेरेंट मौजूद ना हो तो बच्चा उनकी प्रेजेंस के अंदर वो काम कर सकता है। यानी अगर मदर हैं और मदर रोज़ स्कूल नहीं जा सकती तो क्या उनकी फैमिली में कोई और है, जिस तरह कोई पटर्नल अंकल होते हैं या पटर्नल आंट हैं या मटर्नल अंकल हैं या मटर्नल आंट हैं जो उनके पेरेंट्स को रिप्लेस कर सकें। ठीक है, तो इस तरह का जो सपोर्ट सिस्टम है वो सबसे पहले पेरेंट्स को कहा जाता है कि उन्होंने आइडेंटिफाई करना है। देन जो बच्चे का डिस्ट्रप्टिव बिहेवियर है, यानी अगर उसने देखा कि मदर घर से बाहर गई हैं और उसने टेम्पर टेंट्रम शो करना शुरू कर दिए, तो हमने पेरेंट्स को ये बताना होता है कि आपने उसके इस किस्म के बिहेवियर को अटेंड नहीं करना। ठीक है, तो एक्सटिंक्शन जो है वो उनको सिखाई जाती है कि उन्होंने उस बिहेवियर को कैसे एक्सटिंक्ट करना है और कैसे आहिस्ता आहिस्ता बच्चा जो है उस बिहेवियर को करना छोड़ देता है। ठीक है, then coping with threat to self. इस तरह के बच्चे जो होते हैं सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर वाले, ये सर्टन टाइम थ्रेट करते हैं फॉर टेकिंग द सुसाइड। जिस तरह वो कमरा बंद कर लेंगे या वो ये कहेंगे कि मैं ख़ुद को हार्म कर लूँगा अगर आप गई, तो इस किस्म के जो थ्रेटनिंग जो उनके वर्बेटम्स होते हैं दोज़ आर वेरी सिग्निफिकेंट और उनको डील करना जो है वो हमें पेरेंट्स को बताना होता है, क्योंकि जैसे ही बच्चे इस तरह के वर्ड्स बोलते हैं तो पेरेंट्स जो हैं वो फौरी तौर के ऊपर जो है वो एक्स्ट्रा केयर जो है टूवर्ड्स द चाइल्ड शो करना शुरू कर देते हैं। बच्चे की सेफ्टी इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, लेकिन उस वजह से ब्लैकमेल होना गलत है। तो उस वक्त ख़ास तौर पे बच्चों को ये पेरेंट्स को ये बताया जाता है कि बच्चों का जो इस किस्म का बिहेवियर है, you need to be tell them कि बिकॉज दे आर अपसेट और चूँकि वो बच्चे इस तरह की बात कर रहे हैं, दैट्स वाई कि ट्वेंटी फोर आवर्स या वन वीक बच्चा जो है वो अंडर ऑब्जर्वेशन रहेगा और आप उसकी जो एक्टिविटीज़ हैं उनको लिमिटेड करेंगे।
Why? Because you want to be take care of his or her safety. तो ये चीज़ जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सेंसिटिव है, तो इस चीज़ का आपने ख़ास तौर पर ध्यान रखना है। उसके बाद teaching and modelling self regulation. Teaching and modelling self regulation का क्या मतलब है कि बच्चे को आपने आ, ये चीज़ सिखानी होती है कि उसने ख़ुद को रेगुलेट कैसे करना है, ठीक है। जिस तरह हमने बात की कि बच्चे को हम कोपिंग स्टेटमेंट्स देते हैं, इसी तरह हम पेरेंट्स को ये बताते हैं कि उन्होंने ख़ुद को कैसे रेगुलेट करना है। यानी ये नहीं है कि अगर बच्चे को एंजाइटी हो रही है तो माँ को उसे डबल एंजाइटी हो रही है, यानी अगर बच्चा कमरे के अंदर रो रहा है, क्लासरूम के अंदर रो रहा है, तो माँ बार बार उठ के क्लासरूम के अंदर जा रही है। तो we need to be tell the parents कि किन तरीक़ों से उन्होंने ख़ुद को मैनेज करना है, ठीक है। और उसको मैनेज करने के लिए हम उनके डिफरेंट पेरेंट्स के साथ मीटिंग करा सकते हैं, डिफरेंट वीडियोस दिखा सकते हैं, तो जिसकी मदद से उनको इसमें हेल्प मिलेगी। Then improving parent cooperation. Certain time होता ये है कि जो एक बर्डन है वो किसी एक पेरेंट के ऊपर आया होता है, तो we were trying to do that thing कि जो दोनों पार्टनर्स हैं उनके दरमियान जो कोऑपरेशन है वो इम्प्रूव हो सके, ताकि जो लाइबिलिटीज़ हैं वो दोनों पार्टनर्स के अंदर प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हो सकें। तो इन सारी चीज़ों का या इन सारे स्टेप्स को कराने का मेन मकसद ये होता है कि पेरेंट्स को ये बात समझ में आए कि जब बच्चा एंग्शियस बिहेवियर शो कर रहा है या सेपरेशन एंजाइटी शो कर रहा है तो उस वक्त जो सिम्टम्स उसके आ रहे हैं उनको किस तरह डील करना है, ठीक है। मोस्टली मदर्स जो हैं वो हमें ये रिपोर्ट करती हैं कि जिस वक्त बच्चा जो है आ, वो रोना शुरू करता है या टेंट्रम करना शुरू करता है तो वो चल उसके पास जाती हैं, उसे हग करती हैं, तो बच्चा जो है वो कूल डाउन हो जाता है। तो इट इज़ समथिंग कि जहाँ पर वो उसके नेगेटिव बिहेवियर को रीइंफोर्स कर रही होती हैं। तो ये जो साइकिल है इसको हमने उनको बताना होता है कि किस तरह वो ख़त्म कर सकती हैं और तोड़ सकती हैं ताकि दोबारा से जो बच्चे का एक हेल्दी बिहेवियर है वो डेवलप हो सके। Thank you.